हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नरेंद्र पाल आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target teacher exam study पे। दोस्तों, हम लोग आज बात करेंगे reet 2021 पर्यावरण अध्ययन evs के अंतर्गत परिवार एवं सामाजिक बुराई यूनिट फर्स्ट। तो दोस्तों, सिलेबस के अनुसार आपका कोर्स पूरा कराया जाएगा। दोस्तों, यूनिट फर्स्ट से आपका एक नंबर कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों, लेक्चर नंबर फर्स्ट है। दोस्तों, आप 30 में से 30 की तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन शीघ्र ही मिल सके। दोस्तों, चंद लाइनों से वीडियो को शुरू करते हैं। जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, वे ही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। तो दोस्तों, अपने आत्मविश्वास को बनाए रखिएगा। दोस्तों, evs के अंतर्गत अगर, अगर बात की जाए तो परिवार। दोस्तों, परिवार क्या होता है? परिवार सर्वव्यापी एवं प्राथमिक सामाजिक संगठन या समूह है। बालक में, बालक को परिवार ही पारिवारिक एवं सामाजिक प्राणी बनाता है। दोस्तों, बालक जन्म के समय केवल मनोशारीरिक प्राणी होता है। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट आपके लिए हो जाएगा। परिवार समाज की एक महत्वपूर्ण इकाई है। नेक्स्ट दोस्तों, परिवार की भूमिका क्या होती है? सामाजिकरण, संस्कृति के हस्तांतरण तथा सामाजिक नियंत्रण में भी परिवार की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है। दोस्तों, इसमें परिवार की अगर विशेषताओं के अंतर्गत बात की जाए तो इसकी महत्वपूर्ण कुछ विशेषताएं हो जाएंगी। नंबर एक है साझा निवास स्थान। दोस्तों, साझा निवास के अंतर्गत इसमें क्या होता है? प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे के साथ मिलकर निवास करते हैं। भावात्मक आधार क्या होता है? दोस्तों, भावात्मक आधार इसमें क्या है? एक व्यक्ति दूसरे भाव से, विचारों से जुड़ा होता है। नेक्स्ट दूसरा है दोस्तों, विवाह एवं यौन संबंध। नेक्स्ट है नंबर तीन, प्रजनन। नंबर चार की दोस्तों अगर बात की जाए तो सदस्यों में उत्तरदायित्व की भावना होती है। नंबर छः है दीर्घकालीन समूह और नंबर सात है सार्वभौमिक संगठन होता है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं परिवार के प्रकार। दोस्तों, परिवार के मुख्यतः दो प्रकार होते हैं। कौन से? एकल परिवार और संयुक्त परिवार। दोस्तों, अगर बात की जाए एकल परिवार की तो इसमें क्या होता है? पति पत्नी और उनके अविवाहित बच्चे शामिल होते हैं। एकल परिवार पारिवारिक व्यवस्था का सबसे छोटा रूप होता है। ये पॉइंट आपका इम्पोर्टेंट हो जाएगा। नेक्स्ट है नंबर दो, बच्चों की देखभाल अच्छे से नहीं हो पाती। दोस्तों, इसमें पारिवारिक जो एकल परिवार होता है इसकी अगर दोस्तों दोष की बात की जाए तो दोष की अगर बात की जाए तो इसमें क्या होता है? बच्चों की देखभाल अच्छे से नहीं हो पाती है।
नेक्स्ट दोस्तों है संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार क्या होता है? वह परिवार जिसमें कौन कौन शामिल होता है, आपको दोस्तों ध्यान रखना है, वह परिवार जिसमें पति पत्नी, उनके अविवाहित बच्चे और विवाहित पुत्र, उनकी पत्नियाँ और बच्चे, चाचा चाची, दादा दादी, दो से तीन पीढ़ियों का समावेश होता है, संयुक्त परिवार कहलाता है। दोस्तों इसके दोष की बात की जाए तो संयुक्त परिवार में व्यक्तित्व के विकास के लिए स्वतंत्र अवसर का अभाव रहता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं हमारे समाज में प्रमुख रूप से कौन-कौन सी सामाजिक बुराइयां पाई जाती हैं। तो दोस्तों इसमें है नंबर एक है बाल विवाह। दोस्तों बाल विवाह हमारे देश के कानून के अनुसार लड़के की आयु 21 वर्ष और लड़की की आयु 18 वर्ष से दोस्तों क्या हो, जब कम हो या इन दोनों में से किसी एक की भी कम हो और ऐसे में इनका विवाह किया जाए तो ये बाल विवाह कहा जाता है। नेक्स्ट दोस्तों इसके दोस्तों देखते हैं बाल विवाह के क्या कारण हैं। बाल विवाह के निम्न कारण हैं। नंबर एक है शिक्षा में कमी, दूसरा है लोगों का पिछड़ापन, तीस, तीसरा है दोस्तों गरीबी और चौथा है श्रम शक्ति की ज़रूरत। नंबर पाँच है माता पिता का अपनी जिम्मेदारियों से जल्दी मुक्त होना। दोस्तों हमारे गांव समाज में देखा जाता है कि माता पिता सोचते हैं अपने बच्चों की शादी जल्दी से कर दिए जाए और अपनी जिम्मेदारियों से पल्ला झाड़ लिया जाए। नेक्स्ट है दोस्तों इसके दुष्परिणाम की अगर बात की जाए तो क्या होता है, शारीरिक तथा मानसिक विकास प्रभावित होता है। बाल विवाह को रोकने के लिए कौन-कौन से महत्वपूर्ण किए गए प्रयास, तो दोस्तों इसको देख लेते हैं। नंबर एक है शारदा एक्ट। दोस्तों शारदा एक्ट एक्ट उन्नीस सौ उनतीस। दोस्तों आपसे पेपर में पूछा जा सकता है कि शारदा एक्ट कब आया था, तो ये आया था उन्नीस सौ उनतीस में। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में राजस्थान के अजमेर जिले के हरविलास, दोस्तों ये इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट बन जाएगा, कौन, हरविलास शारदा ने बाल विवाह अधिनियम प्रस्तुत किया था। इनके अनुसार लड़की की विवाह की आयु चौदह वर्ष और पुरुषों के लिए या बालक के लिए अठारह वर्ष निर्धारित की गई। दोस्तों इसमें बाद में क्या हुआ, संशोधन हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में। जब संशोधन हुआ तो विवाह के लिए न्यूनतम कानूनी उम्र अठारह वर्ष किसकी, लड़की की अठारह वर्ष और लड़के के लड़के के लिए इक्कीस वर्ष की गई। दोस्तों इसमें पुनः संशोधन किया गया उन्नीस सौ बानवे में। संशोधन किया गया बाल विवाह को समर्थन देने वाले अभिभावकों, दोस्तों समर्थन देने वाले अभिभावकों को दंडित करने का भी प्रावधान किया गया।
नेक्स्ट दोस्तों है बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006। इसमें क्या है, केंद्र सरकार द्वारा 2006 में शारदा एक्ट को क्या किया गया, समाप्त किया गया। इसकी जगह पे दोस्तों इस कानून को, शारदा एक्ट को जब समाप्त कर दिया गया, फिर क्या हुआ, बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 कानून बना दिया गया। दोस्तों इसको लागू कब किया गया, तो इसको लागू करने का जो समय था वो आपका पेपर में पूछा जाएगा, 1 नवंबर 2007 से इसको लागू कर दिया गया। इसके अनुसार दोस्तों विवाह की न्यूनतम आयु 21 वर्ष, किसके 21 वर्ष नहीं दोस्तों, इसके लिए न्यूनतम आयु लड़की के लिए दोस्तों, लड़की के लिए 18 वर्ष और लड़के के लिए 21 वर्ष निर्धारित की गई। नेक्स्ट दोस्तों दहेज प्रथा यह सामाजिक अभिश्राप है जो महिलाओं के साथ होने वाले अपराधों, चाहे वो मानसिक हो या फिर शारीरिक, शारीरिक को बढ़ावा देते हैं। नेक्स्ट दोस्तों दहेज के क्या कारण होते हैं, सामाजिक प्रथा है दहेज, सामाजिक प्रथा है, झूठी प्रतिष्ठा है। दोस्तों दिखावा करते हैं कि हमें इस हमारी शादी में इतना मिला है। नैतिक मूल्यों में कमी होती है, उच्च शिक्षा में कमी। दोस्तों उच्च शिक्षा कम की कमी है, इसीलिए दहेज को बढ़ावा दे समाज दे रहा है। तो दोस्तों इसमें बहुत कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों इसमें अगर इसके दहेज प्रथा के दुष्परिणाम की बात की जाए तो ये वधु हत्या, बच्चियों की भ्रूण हत्या कर दी जाती है। दोस्तों दहेज जिसको सुधारने के लिए कुछ प्रयास किए गए, दहेज निषेध अधिनियम 1961। दोस्तों इसमें देख लेते हैं क्या है, यह कानून 1 जुलाई 1961 को लागू किया गया। इस अधिनियम के द्वारा दहेज लेने या देने वाले व्यक्ति या दहेज लेने या देने वाले व्यक्ति, प्रेरित करने वाले व्यक्ति को भी कम से कम 5 वर्ष का कारागार या न्यूनतम 15,000 रुपये दहेज की रकम जो भी अधिक हो का आर्थिक दंड या दोनों सजाएं कौन देता है, न्यायालय द्वारा दी जा सकती हैं। नेक्स्ट है इंडियन पेनल कोड आईपीसी 304 भी क्या कहती है, लड़की की मृत्यु 7 वर्ष के अंदर असमान परिस्थितियों में हुई तो दोषी पाए जाने पर 7 वर्ष से लेकर आजीवन कारागार कारावास की सजा का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है साथियों आईपीसी की धारा चार सौ अट्ठानवे ए। दोस्तों इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि दहेज हेतु प्रताड़ित करने पर 3 वर्ष तक की सजा का भी प्रावधान करती है आईपीसी की धारा। नेक्स्ट है संरक्षण अधिनियम 2005, महिलाओं को घरेलू हिंसा के विरुद्ध दीवानी न्यायालय उपलब्ध कराने का भी प्रावधान करती है।
नेक्स्ट दोस्तों सामाजिक बुराई है चोरी। किसी व्यक्ति की चल संपत्ति किसी व्यक्ति के द्वारा छीन ली जाती है तो उसे चोरी कहते हैं। इसके अंतर्गत दोस्तों चोरी, लूट, डकैती, आपराधिक न्यास भंग संपत्ति के विरुद्ध गंभीर अपराध के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है बाल श्रम। इसमें चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी रोजगार में लगा देना ही बाल श्रम कहलाता है। नेक्स्ट है संविधान के विरुद्ध संविधान के अनुच्छेद चौबीस के अंतर्गत चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी कारखाने या अन्य खतरनाक उद्योगों में लगाने पर प्रतिबंध किया गया। किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद चौबीस के अंतर्गत। नेक्स्ट है दोस्तों बाल श्रम को रोकने के लिए किए गए प्रयास। तो दोस्तों इसमें है नंबर एक कारखाना कानून उन्नीस सौ अड़तालीस। उन्नीस सौ अड़तालीस क्या कहता है? पाँच वर्ष से कम आयु के बालकों को बालक की श्रेणी में शामिल किया गया इसमें। नेक्स्ट है बाल श्रम निषेध और विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। ये क्या कहता है? गुरपद स्वामी समिति का गठन किया गया जिससे बाल मजदूरी खत्म करने पर जोर दिया गया। नेक्स्ट है राष्ट्रीय बाल नीति 2013। ये दोस्तों 26 अप्रैल 2013 को नई राष्ट्रीय बाल श्रम नीति घोषित की, जिसमें 18 वर्ष से कम आयु के इंसान को बालक माना गया। तो दोस्तों ये इम्पोर्टेंट आपका हो जाएगा क्योंकि ये करंट का इशू है। नेक्स्ट है बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग। इसका दोस्तों मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय इसकी नई दिल्ली में है। तो दोस्तों अब पूछा जाएगा पेपर में बाल अधिकारों के संरक्षित राष्ट्रीय आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो मुख्यालय है नई दिल्ली में। स्थापना संसद के अधिनियम बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम के तहत मार्च 2007 में की गई। नेक्स्ट है दोस्तों इसमें पॉइंट, भारत में 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों पर सभी व्यवसायिक कार्यों में लगाने पर प्रतिबंध किया गया। 14 से 18 वर्ष के किशोर पर केवल खतरनाक कार्यों के कार्यों में लगाने पर प्रतिबंध लगाया गया। नेक्स्ट हो जाएगा 26 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को एक राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण की स्थापना की गई। कब दोस्तों? 26 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को। दोस्तों पेपर में पूछा जाएगा कि राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई, तो आपको बताना होगा 26 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। भारत सरकार ने पूरे देश में 10 अक्टूबर 2006 को बाल श्रम को प्रतिबंधित कर दिया। कब कर दिया? 10 अक्टूबर 2006 को।
नेक्स्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विश्व बाल निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 जून को। कब? 12 जून को। इम्पोर्टेंट प्रश्न बन जाता है। नेक्स्ट है नशाखोरी। दोस्तों nashakhori धूमपान नशीले पदार्थों के सेवन करने की आदत या लत को नशाखोरी कहते हैं। इसके दुष्परिणाम की अगर बात की जाए तो दोस्तों इसके दुष्परिणाम बहुत सारे हैं, परंतु मुख्यतः देख लेते हैं। शारीरिक, पारिवारिक, दोस्तों पारिवारिक कलह, हिंसा एवं अशांति रहती है। शारीरिक मानसिक अवस्था पर बुरा प्रभाव पड़ता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र प्रभावित होती है। नेक्स्ट है नशाखोरी रोकने के लिए किए गए महत्वपूर्ण प्रयास। दोस्तों इसमें नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, दोस्तों पूछा जाएगा नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो ये की गई थी 17 मार्च 1986 नई दिल्ली में। दोस्तों इसके कार्य है मादक द्रव्यों को तस्करी पर पूरी तरह से अंकुश लगाने हेतु, इसका प्रमुख उद्देश्य ये है दोस्तों, इसलिए इसकी स्थापना की गई थी, मादक द्रव्यों की तस्करी पर पूरी तरह से अंकुश लगाने हेतु। अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड, इसकी स्थापना 1961 में की गई थी तथा यह एक स्वतंत्र अर्ध न्यायिक संस्था के रूप में 1968 में इसकी स्थापना की गई। दोस्तों इसका मुख्यालय इसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। धूमपान पदार्थों में निकोटीन पदार्थ पाए जाते हैं। कौन? निकोटीन पदार्थ पाए जाते हैं। धूमपान के दुष्परिणाम दोस्तों कौन कौन से हैं? नंबर एक है शारीरिक नुकसान। शारीरिक नुकसान इसके अंतर्गत जहरीले पदार्थ nicotine, tar, carbon monoxide, arsenic, benzopyrene आदि जो दोस्तों हमारे शरीर में पहुंचकर हमारे शरीर को घातक परिणाम पहुंचाते हैं। इसमें क्या होता है, मांसपेशियों में कमजोरी आ जाती है, याद कर रखने की दोस्तों याददाश्त की कमी आती है, आयु में कमी आती है। सामान्यतः अगर दोस्तों देखा जाए तो प्रत्येक व्यक्ति में औसत आयु में 10 वर्ष की कमी आ जाती है। कितने वर्ष की? 10 वर्ष की कमी आ जाती है, ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों नैतिक पतन होता है। नेक्स्ट है धूमपान को रोकने के लिए किए गए प्रयास कौन कौन से हैं? नंबर एक है सिगरेट कानून 1975। दोस्तों इसमें कहा गया है कि 1975 सिगरेट के कानून ये कहता है कि सिगरेट के प्रत्येक पैकेट तथा विज्ञापनों के प्रचार पर चेतावनी अवश्य रूप से लिखना जरूरी हो गया, जरूरी किया गया। चेतावनी क्या लिखना है? सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। दोस्तों ये सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, आज भी लिखा आ रहा है पैकेटों पे। नेक्स्ट है प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1981 तथा मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी। दोस्तों ये क्या कहता है, सार्वजनिक वाहन में धूम्रपान करना या थूकना निषेध किया गया। नेक्स्ट दोस्तों इम्पोर्टेंट है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है इकतीस मई। कब मनाया जाता है? इकतीस मई को। नेक्स्ट है दोस्तों मीथेडीन तथा पेरेडीन। दोस्तों मेथेडीन तथा पेरेडीन क्या है? ये दवाई हैं। तो दोस्तों ये किस प्रकार की दवाई हैं? ये मादक पदार्थों की लत को छुड़ाने के लिए हैं। तो दोस्तों अगर आपके घर में कोई मादक पदार्थों से की लत लग गई है तो उसको आप छुड़वा सकते हैं इन दवाइयों के माध्यम से। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा दोस्तों अपने सुझाव कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। दोस्तों आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है लाइक करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए तथा साथ में वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करिए। दोस्तों वीडियो शुरू से अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।